नमस्कार, हनुमानगढ़ राजस्थान से मैं आनंद जैन आप सभी का ShreeDevi Classes यूट्यूब चैनल पर ई लर्निंग क्लास में जुड़ने पर स्वागत करता हूँ। आज हमारी पॉलिटेक्निक फिजिक्स प्लेलिस्ट में ऑप्टिक्स विषय में हम समझेंगे पूर्ण आंतरिक परावर्तन की अवधारणा को और इस कंसेप्ट को जानते समय Critical Angle क्रांतिक कोण को भी समझेंगे और जानेंगे पूर्ण आंतरिक परावर्तन के हमारी जिंदगी में कुछ महत्वपूर्ण अनुप्रयोगों को, Applications को, जिसमें है Optical fiber, हीरे की चमक और एक दृष्टि भ्रम, मृग तृष्णा, Miraj. तो शुरू करते हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन। प्रकाश का एक माध्यम को पार करते हुए दूसरे माध्यम में जाते समय दोनों माध्यम के उभयनिष्ठ पृष्ठ पर अभिलंब से कुछ अन्य कोण के साथ विचलित होकर संचरण होना अपवर्तन कहलाता है और इसी प्रकाश के अपवर्तन की एक विशिष्ट परिस्थिति पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहलाता है, जिसमें प्रकाश दूसरे माध्यम में बिना किसी संचरण के पूरा का पूरा उसी माध्यम में वापसी कर लेता है और इस तरह से आपतित प्रकाश का दो पारदर्शी माध्यमों में संचरण के दौरान दूसरे माध्यम में न जाकर वापस उसी माध्यम में आ जाना पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहलाता है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन तब होता है जब प्रकाश की किरणें किसी एक सघन माध्यम से जिसका अपवर्तनांक अधिक मान रखता है उससे एक दूसरे ऐसे माध्यम में जाता है जो विरल माध्यम है, कम अपवर्तनांक का माध्यम है। साथ ही साथ अभिलंब के साथ जो आपतित किरण आपतन कोण बनाती है वो आपतन कोण एक निर्धारित सीमा जिसे हम क्रांतिक कोण कहते हैं उससे अधिक मान रखता हो। तो ऐसी स्थिति में सघन से विरल माध्यम में जाता हुआ प्रकाश क्रांतिक कोण से अधिक आपतित कोण के साथ जब सतह पर गिरता है तो वो पुनः पूर्ण आंतरिक रूप से पूरा का पूरा वापस हो जाता है। कल्पना करें कि प्रकाश की किरणें जल के माध्यम से हवा माध्यम में जा रही है। यहाँ जल हवा की तुलना में सघन माध्यम है, इसका अपवर्तनांक हवा की तुलना में एक दशमलव तीन तीन गुना है। प्रकाश की ये किरणें दोनों माध्यम को अलग करने वाली इस बीच की सीमा पर जब अपवर्तन होती है तो इस सतह के अभिलंब स्थिति से आपतित किरण जो आपतन कोण बनाती है उसकी तुलना में अपवर्तित किरण अभिलंब से कुछ परे हट जाती है, क्योंकि विरल माध्यम में अपवर्तन के पश्चात अभिलंब से कोण आपतन कोण से अधिक हो जाता है। यदि आपतन कोण का मान बढ़ाया जाता है तो अपवर्तन पश्चात बनने वाला कोण भी बढ़ता है और किसी एक विशिष्ट आपतन कोण की स्थिति पे प्रकाश की ये आपतित किरण इस तरह से अपवर्तित होती है कि वो पानी और हवा को मिलाने वाली सतह के साथ समांतर रूप से मुड़ जाती है और इस विशेष आपतन कोण को हम क्रांतिक कोण कहते हैं, जिसके लिए अपवर्तन कोण अभिलंब पूरा 90 डिग्री है। यदि यही आपतन कोण इस क्रांतिक मान से अधिक मान का हो जाता है तो हमारी प्रकाश की आपतित किरण दोनों माध्यमों के इस सीमांत स्थिति में विरल माध्यम में न जाके वापस पहले ही माध्यम में पूरी वापसी कर लेती है और इस घटना को हम पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहेंगे। स्नेल नामक वैज्ञानिक ने अलग-अलग माध्यमों के बीच में आपतित किरण के अपवर्तन को समझा और पाया कि आपतन कोण और परावर्तन कोण का आपसी संबंध दोनों माध्यमों के अपवर्तनांक गुणांक पर निर्भर करता है और आपतन कोण का साइन और अपवर्तन कोण के साइन का अनुपात दूसरे माध्यम के अपवर्तनांक और पहले माध्यम के अपवर्तनांक के अनुपात के बराबर है। ये स्नेल का नियम कहलाता है, जिसे हमने यहाँ पीली हाईलाइट में दिखाया हुआ है। तो आपतन कोण और परावर्तन कोण दोनों माध्यम के अपवर्तनांक गुणांक पर निर्भर करते हैं और ये नियम स्पष्ट बता रहा है कि अगर हम आपतन कोण का मान बढ़ाते हैं तो अपवर्तन कोण भी एक विशिष्ट अनुपातिक संबंध के अनुसार वृद्धि करने लगता है और किसी एक आपतन कोण पे अपवर्तन कोण 90 डिग्री भी हो जाएगा और वो आपतन कोण क्रांतिक आपतन कोण कहलाएगा। एक बार फिर हम जल से हवा में प्रकाश के अपवर्तन को समझते हैं। यहाँ जल एक सघन माध्यम है जिसका अपवर्तनांक गुणांक हवा की तुलना में एक दशमलव तीन तीन गुना अधिक है और जब हमारी प्रकाश स्रोत से पारदर्शी जल माध्यम में प्रकाश किरण हवा में जाती है और अगर आपतन कोण अभिलंब के साथ शून्य डिग्री कोण बनाता है तो अपवर्तन कोण भी शून्य डिग्री का है और किरण सीधी निकल जाएगी। लेकिन जब हम आपतन कोण को 20 डिग्री करते हैं तो दोनों माध्यमों के अपवर्तन गुणांक के अनुपात के अनुसार स्नेल का ये नियम अपवर्तन पश्चात अभिलंब से विरल हवा माध्यम में किरण का कोण आपतन से अधिक 27 डिग्री बना देता है और अगर आपतन कोण 20 से बढ़ाकर 30 या 40 डिग्री किया जाता है तो अपवर्तन पश्चात अभिलंब से बनने वाला प्रकाश किरण का कोण बढ़कर 42 या 60 के आसपास हो जाता है। और अगर हम इसी तरह से आपतन कोण को बढ़ाते जाते हैं तो किसी एक स्थिति पे अपवर्तन कोण 90 डिग्री हो जाता है और ऐसी स्थिति में आपतित प्रकाश किरण दूसरे माध्यम में न जाके दोनों माध्यम की सीमा के समांतर में मुड़ जाती है और इस आपतन कोण को हम क्रांतिक आपतन कोण कहते हैं, जो जल और हवा माध्यम के इस सीमा स्थिति पे 48.8 डिग्री के बराबर है। और अगर हम आपतन कोण को इस क्रांतिक कोण से अधिक मान का बना देते हैं तो हमारी प्रकाश किरणें सघन माध्यम से विरल माध्यम की सीमा में विरल माध्यम में न जाकर वापस सघन माध्यम में ही वापसी कर लेती हैं और इसे हम पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं।
स्नेल के नियम अनुसार वो आपतित कोण जिसे हम आई से प्रदर्शित करते हैं, जिसके लिए अपवर्तन कोण जिसे आर से बताया गया है 90 डिग्री हो जाता है, उसे हम क्रांतिक आपतन कोण कहते हैं। और क्रांतिक आपतन कोण का साइन, साइन नब्बे एक होने के कारण हम पाते हैं कि वो विरल माध्यम और सघन माध्यम के अपवर्तनांक गुणांक का अनुपात है। और अगर विरल माध्यम हवा हो तो हवा के सापेक्ष जो भी सघन माध्यम का अपवर्तनांक है उस अपवर्तनांक का व्युत्क्रम क्रांतिक आपतन कोण के साइन के बराबर होगा। अर्थात क्रांतिक आपतन कोण का मान दोनों जो आपस में जुड़े हुए माध्यम हैं उन माध्यमों के अपवर्तनांक गुणांक के अनुपात पर निर्भर करता है। और अगर दूसरा माध्यम जो सघन है वो हवा की तुलना में अपवर्तनांक गुणांक अधिक रखता है तो उस अपवर्तनांक गुणांक का व्युत्क्रम जो साइन थीटा सी है वो थीटा सी के मान को कम करता चला जाएगा। जल और हवा की सीमा के लिए जब जल का अपवर्तनांक एक दशमलव तीन तीन है तो क्रांतिक कोण अड़तालीस दशमलव आठ डिग्री है। वहीं क्राउन और फ्लिंट कांच के लिए हवा की तुलना में जब अपवर्तनांक बड़े हैं तो क्रांतिक आपतन कोण घट गया है और हीरे के लिए अपवर्तनांक जो दो दशमलव चार दो सापेक्षता अधिक है उसके लिए क्रांतिक आपतन कोण भी सबसे कम चौबीस दशमलव चार डिग्री प्राप्त हो रहा है। हम कह सकते हैं कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए दो शर्तों की पालना करना जरूरी है। एक, प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाना चाहिए और दूसरा, प्रकाश का अभिलंब के साथ जो आपतन कोण है उसका मान क्रांतिक कोण के मान से अधिक होना चाहिए और क्रांतिक कोण का मान दोनों माध्यम के अपवर्तन गुणांक के अनुपात के अनुसार निर्धारित होता है। कुछ संख्यात्मक उदाहरण पूर्ण आंतरिक परावर्तन के हमारी अवधारणा को ज़्यादा बेहतर बना देंगे। इस प्रश्न में कहा गया है कि एक optical fiber केबल में जो कोर भाग है आंतरिक, उसका अपवर्तनांक एक दशमलव पाँच है। ये किसी कांच प्रकार का पदार्थ है जो दूसरे क्लेडिंग माध्यम की तुलना में सापेक्षता सघन और अधिक अपवर्तनांक रखता है। अगर क्लेडिंग का अपवर्तनांक एन टू है तो हमें इस क्लेडिंग आवरण का अपवर्तनांक ज्ञात करना है, जबकि दोनों माध्यम कोर और क्लेडिंग के इस सीमांत भाग पे पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए क्रांतिक कोण का मान 80 डिग्री हमें दिया गया है। तो क्रांतिक कोण critical incident angle 80 डिग्री है। पहले सघन भाग का अपवर्तनांक एक दशमलव पाँच है, दूसरे विरल भाग का अपवर्तनांक हमें ज्ञात करना है। स्नेल के नियम के अनुसार आपतन कोण और अपवर्तन कोण के साइन का अनुपात दूसरे माध्यम और पहले माध्यम के अपवर्तनांकों के अनुपात के बराबर है। यहाँ दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक एन टू हमें ज्ञात करना है, पहले माध्यम का जो सघन है उसका अपवर्तनांक एक दशमलव पाँच हमें दिया हुआ है और क्रांतिक कोण जिस पे पूर्ण आंतरिक परावर्तन शुरू होता है। अपवर्तन कोण रिफ्रैक्टेड एंगल 90 डिग्री है, साइन 90 एक है, वो 80 डिग्री दिया हुआ है, तो हमने पाया कि साइन 80 डिग्री का मान एन टू और एक दशमलव पाँच के अनुपात के बराबर है और एन टू एक दशमलव पाँच और साइन 80 के गुणा के बराबर हो जाएगा। साइन 80 की गणना करके एक दशमलव पाँच से गुणा करने पर दूसरे माध्यम का जो विरल है, क्लेडिंग है, बाहर की तरफ का आवरण है, उसका अपवर्तनांक एक दशमलव चार आठ हमें प्राप्त हो गया है। क्योंकि दोनों माध्यमों के अपवर्तनांक गुणांकों में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, इसलिए 90 डिग्री रिफ्रैक्टिव कोण के लिए आपतन का कोण भी काफ़ी अधिक 80 डिग्री यहाँ बन रहा है। अगर ये अनुपात अधिक होता, सघन माध्यम विरल की तुलना में ज़्यादा सघन होता, तो हम पाते कि क्रांतिक कोण का मान भी कम होता। उस माध्यम का अपेक्षित अपवर्तनांक हवा के सापेक्ष अपवर्तनांक गुणांक ज्ञात कीजिए, जो हवा के साथ अपवर्तन के दौरान क्रांतिक आपतन कोण 40 डिग्री रखता है। तो सघन दिए गए माध्यम से विरल हवा में जाती हुई किरण दोनों माध्यमों को जोड़ने वाले पृष्ठ के जब समांतर हो जाती है तो संगत आपतन कोण को हम क्रांतिक आपतन कोण कहते हैं। और क्रांतिक आपतन कोण अगर 40 डिग्री है तो आपतन कोण और क्रांतिक अवस्था में अपवर्तन कोण 90 डिग्री के साइन का अनुपात और साइन 90 डिग्री एक होने पर दोनों माध्यम विरल और सघन माध्यम के अपवर्तनांक गुणांक के अनुपात के बराबर होगा। और अगर विरल माध्यम हवा है तो सघन माध्यम और विरल माध्यम के अपवर्तनांक गुणांक के अनुपात को हम अपेक्षित अपवर्तनांक रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं। और अगर वो म्यू है तो हम कह सकते हैं कि क्रांतिक कोण की साइन सापेक्षित अपवर्तनांक के व्युत्क्रम के बराबर है या म्यू क्रांतिक कोण के साइन के व्युत्क्रम के बराबर है। साइन 40 के मान को रखने के बाद उसका व्युत्क्रम लेने पर अपेक्षित अपवर्तनांक का मान एक दशमलव छह प्राप्त हो गया है। और स्पष्ट है, इस सूत्र से हम समझ सकते हैं कि अगर हवा की तुलना में दूसरे माध्यम में, चाहे वो पानी हो या किसी विशेष प्रकार का कांच हो या हीरा हो, जब सापेक्षित अपवर्तनांक बढ़ता है तो क्रांतिक कोण का मान घटता है। प्रकाश के अपवर्तन की एक विशेष पूर्ण आंतरिक परावर्तन स्थिति के हमारी व्यवहारिक जिंदगी में कई अनुप्रयोग applications हैं, जिसमें optical fiber communication है, Prizm की कुछ विशेष स्थितियां हैं, हीरे और दूसरे जेवराती पत्थरों का चमकना है, या फिर एक दृष्टि भ्रम, Miraj, मृग तृष्णा है, इन सभी के बारे में जानते हैं। पूर्ण आंतरिक परावर्तन सिद्धांत का इस्तेमाल optical fiber में संचार प्रणालियों में किया जाता है। जो optical fiber संचार एक ऐसी विधि है जिसमें सूचना के विद्युत संकेतों को किसी प्रेसी केंद्र के द्वारा प्रकाश संकेतों में बदल के प्रकाश संकेतों के द्वारा सूचना को एक optical fiber के माध्यम से दूरस्थ स्थान पर प्रेषित किया जाता है और दूरस्थ स्थान पर ग्राही स्टेशन पर यही प्रकाश किरणें संकेतों के रूप में वापस सूचना के विद्युत संकेत पैदा कर देती है। और जब हम इस optical fiber में प्रकाश के संचरण के लिए पूर्ण आंतरिक परावर्तन सिद्धांत का इस्तेमाल करते हैं तो पूरा का पूरा प्रकाश अंदर के कोर भाग में संकीर्ण दायरे में पूरी तरह से डायरेक्टेड, निर्देशित, गाइडेड तरीके से भेजने वाली स्थिति से पाने वाली दूरस्थ स्थिति तक बहुत कम संकेतों की हानि के अटेनुएशन के अच्छी गुणवत्ता के साथ भारी मात्रा में सूचनाओं को भेजने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। Optical fiber की संरचना और कार्य प्रणाली को समझते हैं। इसमें एक केंद्रीय कोर भाग है जिसके ऊपर चारों तरफ क्लेडिंग का आवरण है और दोनों को, कोर और क्लेडिंग को सुरक्षा देने के लिए बाहर एक प्लास्टिक का सुरक्षात्मक बाह्य आवरण है। यहाँ कोर सापेक्षता सघन उच्च अपवर्तनांक का पदार्थ है और इस पारदर्शी पदार्थ को हम क्वार्ट्ज, कांच या प्लास्टिक जैसा ले सकते हैं। कोर के चारों तरफ जो क्लेडिंग पदार्थ है वो भी एक पारदर्शी पदार्थ है, लेकिन ये कोर की तुलना में कुछ विरल कम अपवर्तनांक वाला पदार्थ है और प्रक्रिया के दौरान आपतित प्रकाश को कोर के भाग में क्रांतिक आपतन कोण से अधिक कोण के साथ जब प्रवेश किया जाता है तो प्रकाश पूर्ण आंतरिक परावर्तन से सारा का सारा कोर भाग में ही रहते हुए साथ के विरल माध्यम में न जाता हुआ एक स्थान से दूरस्थ दूसरे स्थान तक गाइडेड रूप से फाइबर की कोर में चलता चला जाता है। तो हम कह सकते हैं कि कोर और क्लेडिंग के संपर्क सतह पर पूर्ण आंतरिक परावर्तन से प्रकाश का संचरण संकेतों को ले जाने के लिए ऑप्टिकल संचार प्रक्रियाओं में इस्तेमाल होता है। फाइबर ऑप्टिक्स के अनेक लाभ हैं और इस तरह का कम्युनिकेशन कुछ विशेष अनुप्रयोगों में भी इस्तेमाल होता है। फाइबर ऑप्टिक्स की केबल में जब हम प्रकाश उच्च आवृत्ति का इस्तेमाल करते हैं तो उसकी डेटा को संचरण करने की क्षमता भी बहुत ज़्यादा हो जाती है। ये बहुत बड़ी बैंडविड्थ में अनेक सूचनाओं को एक साथ समाहित करते हुए एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जा सकती है। एक optical fiber में जब प्रकाश के रूप में हम सूचनाओं का संचरण कर रहे हैं तो वो बाहर के विद्युत और चुंबकीय प्रभावों से प्रभावित नहीं होता और हम लंबी दूरी पर भी बहुत अच्छी गुणवत्ता के साथ संकेतों में बहुत कम हानि के साथ बहुत अच्छा संकेत गुणवत्ता के साथ भारी मात्राओं में सूचनाओं को प्रेषण करने की क्षमता प्राप्त कर सकते हैं। Optical fiber communication का इस्तेमाल हम टेलीकम्युनिकेशन में, दूरसंचार में, इंटरनेट के आपसी संपर्क बनाने में, चिकित्सा में जो इंडोस्कोपी जैसी छाया चित्रण होते हैं उनमें की जा सकती है। केबल टेलीविज़न भी optical fiber communication का इस्तेमाल करता है। इंडस्ट्रियल नेटवर्किंग में भी हम ऑप्टिकल फाइबर्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। जो मेडिकल साइंस में इंडोस्कोपी जांच होती है उसमें भी शरीर के आंतरिक भाग की संरचना को जांचने के लिए हम optical fiber का उपयोग करते हैं। Prizm में भी प्रकाश के विशेष प्रतिबिंब या संचरण को प्राप्त करने के लिए हम अपवर्तन का इस्तेमाल करते हैं। Prizm एक त्रिकोणीय पारदर्शी ऑप्टिकल उपकरण है जहां प्रकाश Prizm की सतह पे परावर्तन और अपवर्तन दोनों कर सकते हैं और जब हम किसी आपतित प्रकाश को क्रांतिक से अधिक कोण के साथ प्रवेश कराते हैं तो वो कांच के सघन से हवा के विरल माध्यम की सीमा पे पूर्ण आंतरिक परावर्तन से वापस कांच में ही पुनर्निर्देशित हो जाता है। हम कांच की सतहों को विशिष्ट कोणों के साथ बनाकर और इनकी सतहों पर विशेष प्रकार का आवरण लगा के ऐसी डिजाइन कर सकते हैं कि हमारा Prizm पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए अनुकूलित हो जाएगा और हमारा प्रकाश का संचरण एक कोई विशेष स्थितियों में प्रतिबिंब या संचरण करने लगेगा। इस प्रकार हम Prizm को प्रकाश को विशेष प्रकार से डायरेक्ट और मैनेज करने के लिए अनेक वैज्ञानिक, इंडस्ट्रियल और कंज्यूमर एप्लीकेशंस में इस्तेमाल कर रहे हैं। Prizm और दूसरे दर्पणों के संयोजन दूरबीन, टेलीस्कोप बनाने के लिए, पेरिस्कोप के लिए, कैमरा के लेंसेज में, स्पेक्ट्रोमीटर में और लेजर की बीम को भी विशेष दिशाओं में निर्देशित करने की प्रणालियों में इस्तेमाल हो रहे हैं। पूर्ण आंतरिक परावर्तन का प्रयोग हीरे और दूसरे रत्नों में चमक, दमक और विशेष आभा प्राप्त करने में भी किया जाता है। हीरे का अपवर्तनांक काफ़ी सापेक्षता उच्च है, वो हवा की तुलना में 2.4 से लेकर 2.6 तक का सापेक्षित अपवर्तनांक रखता है और ऐसी स्थिति में हवा में अगर हीरे को रखा जाता है तो हीरे से हवा में जाते हुए प्रकाश किरणें हीरे में ही वापस पूर्ण आंतरिक रूप से परावर्तित हो जावे, उसके लिए क्रांतिक कोण का मान भी काफ़ी कम, केवल 23 डिग्री के आसपास है। तो किसी भी अधिक कोण से आपतित होने वाली प्रकाश किरण हीरे में ही पूर्ण आंतरिक रूप से परावर्तित हो जाएगी। हम हीरे की सतह को खास तरह के सटीक कोणों से इस तरह से काट सकते हैं कि हीरे के या दूसरे रत्नों के भीतर प्रकाश की ज्योति पूर्ण आंतरिक परावर्तन को बार-बार करेगी और इस तरह से हीरे के अंदर चमक और दमक को बढ़ा देगी और वो इसकी सुंदरता और आभा को अधिकतम कर देगा। हीरे के बजाय नीलम, पन्ने जैसे दूसरे जो रत्न होते हैं उनको भी विशेष रूप से काट के और आकार दे के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत को इस्तेमाल करते हुए सुंदर बनाया जा सकता है। जो जेम को काटने वाला जेम कटर है, रत्नों की तराशी करने वाला व्यक्ति है, वो रणनीतिक रूप से, स्ट्रेटेजिक तरीके से पत्थरों को इस तरह से गढ़ाई करता है कि वो प्रकाश के परावर्तन और अपवर्तन को विशेष रूप से करने के लिए अनुकूल हो जाते हैं और इस तरह से हमारा जो रत्न है वो आकर्षक विविध रंग और दृश्य प्रभावों को उत्पादन करके अपने आप को कीमती बना लेता है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन का असर हमारे लिए कुछ भ्रामक दृश्य प्रभाव भी पैदा कर सकता है। मृग तृष्णा भी इसी तरह का एक ऑप्टिकल भ्रम है जो हमें रेगिस्तान में या एक गर्म तपती सड़क पे कम दूरी पे सड़क के ऊपर पानी की परतों की उपस्थिति दिखाता है। वस्तुतः सड़क पर पानी नहीं है, बल्कि सड़क पे या आस पड़ोस की कोई वस्तु का हमें एक उल्टा दृश्य प्रभाव प्रतिबिंब के रूप में प्राप्त हो रहा है और वो हमें एक इल्यूजन भ्रम पैदा करता है कि यहाँ पानी की उपस्थिति है, क्योंकि पानी में किसी भी वस्तु को देखने पर उसका उल्टा प्रतिबिंब हमें दिखाई देता है। तो इस तरह के जो मृग तृष्णा जैसे ऑप्टिकल भ्रम है वो भी पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण बनते हैं। मृग तृष्णा के इस दृष्टि भ्रम में पास में रखी हुई कोई भी वस्तु का एक उल्टा प्रतिबिंब हमें दृश्य दिखने लगता है और इसका कारण अलग-अलग तापमान पर हवा की परतों के अपवर्तनांक का अलग-अलग होना है। गर्म दिन में हमारी जमीन जब अधिक ताप पे होती है तो जमीन के समीप की गर्म हवा विरल हो जाती है, उसका अपवर्तनांक कम है, तो एक प्रकाश किरण जो किसी ऑब्जेक्ट से बिंब से प्राप्त हो रही है वो जब सघन से विरल माध्यम में आते हुए अभिलंब से परे हटती है तो वो परे हटती हटती किसी एक स्थिति पे पूर्ण आंतरिक परावर्तन जैसी क्रांति कोण से अधिक आपतन कोण की स्थितियां प्राप्त कर लेती है। और इस तरह से जब मुड़कर कोई प्रकाश किरण हमें आती है तो हमें ऐसा आभास होता है कि वस्तु का बिंब एक उल्टा प्रतिबिंब रख रहा है और ये उल्टे प्रतिबिंब की स्थितियां हमें एक ऐसा आभास देती है कि यहाँ इस वस्तु के सन्निकट पानी की उपस्थिति वस्तुओं को उल्टा दिखाने का भ्रम पैदा कर रही है। उम्मीद है इस रोचक ज्ञानवर्धक लर्निंग वीडियो की मदद से आपको पूर्ण आंतरिक परावर्तन अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। आपने क्रांतिक कोण की अवधारणा को भी पहचान लिया है। संख्यात्मक प्रश्न करने का कुछ और अभ्यास आपकी विषय समझ को परीक्षा उपयोगी बना देगा और आपने पूर्ण आंतरिक परावर्तन के ऑप्टिकल दूरसंचार, हीरे की चमक, Prizm की applications और मृग तृष्णा में भी अच्छी तरह से समझ लिया है। हमारी दूसरी लर्निंग वीडियो भी इतनी ही ज्ञानवर्धक है, आप उन्हें अपने अध्ययन में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ भी साझा कर सकते हैं। और अगर आपको इस चैनल से परीक्षा उपयोगी नोट्स की प्राप्ति करनी हो तो चैनल की यूट्यूब मेंबरशिप ज्वाइन करें। आप अच्छा पढ़ें, तरक्की करें। Have nice time. Thank you very much.